Hello everybody, welcome to your favorite channel for NEET biology preparation, the BioWorld. Ladies and gentlemen, हम लोगों ने चैप्टर चालू किया हुआ है और चैप्टर का नाम सरेआम is called Photosynthesis. और इस पर्टिकुलर Photosynthesis में हमने धीरे धीरे बहुत मेहनत करते करते we have studied about the light reaction में हमने नॉन साइक्लिक पढ़ा, फिर साइक्लिक पढ़ा, फिर फोटो रेस्पिरेशन पढ़ा और उसके बाद हमने C-3 CYCLE पढ़ा और लास्ट लेक्चर में हमने C4 CYCLE पढ़ा। इतने सारे साइकिल हमने पढ़ लिया हुआ है। अब ये जो C4 CYCLE है इसमें कुछ फैक्ट है, कुछ आपको समझना है। हम लोग ना आज के लेक्चर में इस पर्टिकुलर, आज के लेक्चर में हम पढ़ने क्या जा रहे हैं, आज के लेक्चर में हम लोग ये जो रिएक्शन है इसको थोड़ा डिटेल में स्टडी करेंगे। सबसे पहली चीज ये सीखेंगे। दूसरी चीज, हम C-3 plant और C4 plant के बीच में क्या डिफरेंस है, उस डिफरेंस के बारे में भी हम सीखने की कोशिश करेंगे। और I think, uh, इतना ही हम आज सीखेंगे। यस सर, तो चलो जिंदगी की राहों में हमेशा आगे बढ़ते हैं। ये भी गो। तो 5 के बाद ये नंबर, अ, 6 पॉइंट है जो हम लोग बात करने जा रहे हैं। जब मैं पॉइंट नंबर 6 के बारे में बात कर रहा हूँ, पॉइंट नंबर 6 के बारे में बात कर रहा हूँ, तो हमको ये बात करना है एग्जैक्टली, अ, ये जो पायरुवेट है, ये जो पायरुवेट है और इस पायरुवेट के अंदर 3 कार्बन एटम प्रेजेंट है, 3 कार्बन एटम प्रेजेंट है, प्लस इसके अंदर एटीपी प्रेजेंट है। हमने एटीपी यूज करते हैं, क्या यूज करते हैं हम? एटीपी यूज करते हैं। प्लस हम ये ट्रूमैन में ही रिएक्शन लिखा हुआ है, plus H three P O four. तो हम लोग क्या यूज करते हैं? पायरुवेट यूज करते हैं, एटीपी यूज करते हैं और एच थ्री पी ओ फोर। मतलब ये इनऑर्गेनिक सोर्स ऑफ फॉस्फेट है। This is the inorganic source of phosphate. अब एग्जैक्टली में रिएक्शन कैसे होता है? अ, जब ये रिएक्शन होता है तो बनता है PEP. PEP is nothing but the phosphoenol pyruvate. ये फॉस्फोइनॉल पायरुवेट है, it is nothing but the phosphoenol pyruvate and, uh, plus there is going to be AMP, adenosine monophosphate है, एडिनोसिन मोनोफॉस्फेट है, और उसके बाद there is a PPI. PPI, PPI का मतलब क्या होता है? पीपीआई का मतलब होता है पायरो, पायरोफॉस्फेट। पीपीआई का मतलब होता है पायरोफॉस्फेट। पीपीआई का मतलब होता है pyrophosphate. So this is PAP, this is AMP, this is pyrophosphate. कोई डाउट है आपको इसमें सिस्टमेटिकली? मेरे ख्याल से कोई डाउट नहीं है। यस सर। तो आपने मॉरल ऑफ द स्टोरी क्या समझा कि एटीपी का एक फॉस्फेट पायरुवेट को जुड़ जाता है और पायरुवेट फिर फॉस्फोइनॉल पायरुवेट में कन्वर्ट हो जाता है। बचा हुआ जो, अम, एक फॉस्फेट है वो इसको चला, इसको चला जाता है और ये पीपीआई बनाता है, दैट इज पायरोफॉस्फेट। पायरोफॉस्फेट में दो फॉस्फेट है, देखो इधर दो फॉस्फेट इधर है, एक फॉस्फेट इधर है और एक फॉस्फेट पैप के पास है। तो टोटल कितने हो गए बच्चों? चार फॉस्फेट हो गए। इसके पास कितने फॉस्फेट है? तीन है। इसके पास कितने फॉस्फेट है? एक है। तीन और प्लस वन ये भी चार होता है और one plus one plus two ये भी चार होता है। क्या सर? तो इक्वेशन बैलेंस है। बैलेंस है कि नहीं है? है, मतलब ये सही है। अब आगे क्या होता है ये आपको सीखना पड़ेगा। यस सर, आगे ये होता है कि ये पीपीआई ना फिर से ब्रेक होता है और इसकी एनर्जी पैप को बनाने में यूज हो जाती है। इसका मतलब ना हम एक्चुअली में दो एटीपी यूज करते हैं। देखो एएमपी बना मतलब हमने दो एटीपी यूज किया। कैसे, ये समझने की कोशिश करते हैं, थोड़ा सा डिफिकल्ट है, अपना फोकस बनाइए रखिएगा। देखो बच्चों, यूजुअली क्या होता है, ये ए, ए टीपी है, ये कन्वर्ट होता है एडीपी प्लस आईपी में। तो हमने कितनी एटीपी यूज कर दी? हमने एक एक एटीपी यूज कर लिया। उसके बाद होता क्या एग्जैक्टली, ये जो एडीपी है, ये जो एडीपी है, एडीपी, एडीपी, ये जो एडीपी है ये फिर से कन्वर्ट होता है AMP, AMP plus IP, adenosine monophosphate. इधर देखो ये ट्राइफॉस्फेट है, ट्राइफॉस्फेट से डाइफॉस्फेट प्लस वन फॉस्फेट, फिर ये डाइफॉस्फेट है, मोनोफॉस्फेट प्लस एक और इनऑर्गेनिक फॉस्फेट। ये आईपी का मतलब होता है इनऑर्गेनिक फॉस्फेट। मैं लिख देता हूं यहाँ पे, इट इज इनऑर्गेनिक फॉस्फेट। ये इनऑर्गेनिक फॉस्फेट है, ये अंडरस्टैंड आपको कर लेना चाहिए। मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया। ATP converted into ADP plus IP और एडीपी फिर से एएमपी प्लस आईपी में कन्वर्ट हुआ। हमेशा याद रखना, एटीपी में जो तीन फॉस्फेट है ना, एक फॉस्फेट टामाना, दो फॉस्फेट टामाना, तीन फॉस्फेट टामाना, ये बॉन्ड है, ये बॉन्ड की वैल्यू और ये बॉन्ड की वैल्यू सेम होती है। ये बॉन्ड का वैल्यू जितना है एट किलो कैलोरी या सेवन किलो कैलोरी, उतनी ही ये बॉन्ड की वैल्यू सेवन किलो कैलोरी इसकी भी है। अगर मैं इसको ब्रेक करता हूं तो सेवन किलो कैलोरी एनर्जी रिलीज होती है, लेकिन अगर मैं इसको ब्रेक करता हूं तो भी सेवन किलो कैलोरी एनर्जी यूज होती है, मतलब प्रोड्यूस होती है, है ना। इसका मतलब अगर हमारा एटीपी एडीपी में कन्वर्ट होता है तो हम सेवन कैलोरी यहाँ पे यूज करते हैं। पक्का, एकदम क्लियर है, एकदम सिंपल है। सेवन किलो कैलोरी मैं यूज करता हूं, लेकिन जब ये जो एडीपी है ये एएमपी में कन्वर्ट होता है आईपी में, तो भी मैं सेवन किलो कैलोरी में यूज करता हूं। इसका मतलब मैं सेवन कैलोरी सेवन कैलोरी में कितनी बार यूज कर रहा हूं? दो बार। तभी तो जाके एएमपी बनता है। एएमपी कब बनता है? जब मैं दो बार यूज करता हूं। तो यहाँ पे एएमपी बन गया, इसका मतलब एटीपी की दो एनर्जी, दो एनर्जी हमने यूज की, इसलिए हम लोग यहाँ पे डायरेक्टली टू एटीपी लिखते हैं। समझला का तुम्हाला? इसलिए हम यहाँ पे डायरेक्टली दो एटीपी लिखते हैं। एक्चुअली वो दो एटीपी उस तरीके से यूज नहीं होता है जैसे हुआ है, लेकिन दो एटीपी की एनर्जी यूज होती है, इसलिए हमने दो एटीपी लिखा हुआ है। बहुत लोगों को ये कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आता है। जितने लोग भी लेट आए हैं, इसका वीडियो आने पे इस वीडियो को ध्यान से देखेंगे, उसके बाद मुझे कांटेक्ट करेंगे। मैं एक बार और अपनी कोशिश करता हूं आपको समझाने के लिए, ध्यान से समझिए। इस पार्ट को समझने के लिए आपको समझना होगा ये नीचे का रिएक्शन। यस सर, आपको ये नीचे का रिएक्शन समझना होगा। नीचे एग्जैक्टली क्या होता है, ये है ATP. Yes sir, this is nothing but the ATP. ये एटीपी कन्वर्ट हो रहा है adenosine diphosphate, that is ADP, plus ये कन्वर्ट होता है आईपी में। एक एनर्जी रिलीज होती है बॉन्ड की, एक फॉस्फेट की, which is nothing but the seven kilo calorie energy. Then ये जो बचा हुआ एडीपी है ये फिर से एएमपी में कन्वर्ट होता है, प्लस आईपी है, प्लस सेवन किलो कैलोरी एनर्जी। तो ये सेवन कैलोरी सेवन कैलोरी कितनी बार रिलीज हुई? दो बार रिलीज हुई। तो अगर मैं बोलता हूं कि सेवन कैलोरी सेवन कैलोरी दो बार यूज हुई, तो एटीपी, एटीपी कन्वर्ट हो रहा है एडीपी में प्लस आईपी में। तो यहाँ पे मैंने एक एटीपी यूज की, लेकिन यहाँ पे 14 किलो कैलोरी एनर्जी रिलीज होगी क्या? तो इसका जवाब है नहीं। 14 किलो कैलोरी कब रिलीज होगी? जब ये एडीपी से, जब ये एडीपी से, ये एडीपी से एएमपी बनेगा। तो आप जरा ध्यान से देखो, हमने पायरुवेट लिया, एटीपी लिया और ये लिया, और फाइनली यहाँ पे एएमपी बनता है। इसका मतलब हमने दो फॉस्फेट की एनर्जी यूज की, इसलिए हम यहाँ पे टू एटीपी लिखते हैं, ना कि वन एटीपी लिखते हैं। बट एक्चुअली फिजिकल फॉर्म में हम एक ही एटीपी यूज करते हैं, सॉरी यूटिलाइज करते हैं, लेकिन एनर्जी हम दो एटीपी की यूज करते हैं। हम्म, मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया, और अगर आपको नहीं समझ में आ गया तो आपको समझने की जरूरत नहीं है, मत समझो, it's not required. Yes sir, is that clear? अब ये जो फैक्ट है दो एटीपी की, इस पे बेस्ड अपॉन कुछ कैलकुलेशंस हैं, वो कैलकुलेशन आपको समझना बहुत जरूरी है, उसी को समझाने के लिए हम आगे जा रहे हैं। चलो नेक्स्ट पेज पे जाते हैं।
आपको याद होगा in C3 plant, in C3 plant हमने C3 plant में बात किए थे। C3 plant में, अ, 18 ATP plus 12 NADPH2 use होता है, है ना, to fix, to fix one glucose molecule. एक ग्लूकोज मॉलिक्यूल को फिक्स करने के लिए इतना, अ, एक ग्लूकोज में 6 कार्बन एटम होते हैं ना। तो अगर मैं आपको पूछूँ कि एक ग्लूकोज को फिक्स करने के लिए इतना अटप्पा और इतना नटप्पा, या से इतना NADH2 और इतना एटीपी यूज होता है, और एक ग्लूकोज में 6 कार्बन एटम है, तो एक कार्बन डाइऑक्साइड इसके लिए एक ग्लूकोज को बनाने के लिए 6 CO2 utilise है, यूटिलाइज है। मेरा आप सभी को सवाल है कि if, if I want, if I want to fix, if I want to fix one CO2 molecule, अगर मैं एक CO2 molecule को फिक्स करता हूं, अगर मैं एक CO2 molecule को फिक्स करता हूं, कितने, एक CO2 molecule को, सिंगल CO2 molecule को अगर मैं फिक्स करता हूं, एक CO2 molecule को मैं फिक्स करता हूं, पक्का, तो, अम, अगर ये 6 है, भगाना, अगर ये 6 है, 6 के लिए 18 है, तो एक CO2 के लिए कितना होगा? अगर ये 6 है और 6 के लिए ये 12 है, तो एक CO2 के लिए कितना होगा? तो हमको इसको डिवाइड बाय 6 करना है। अगर हम डिवाइड बाय 6 करेंगे तो 6 थ्री ज़ा 18, तो 3 ATP and 12 divide by 6 कितना होगा? 2। तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे two N A D P H two, इतना हमारा यूज होता है, पक्का। अब हम लोग कैलकुलेशन, ये कैलकुलेशन किसके बारे में है? This calculation is about the C3 plant, है ना। This calculation is about the C3 plant. Less rock, no, no, no rock, let's talk, let's talk about the in C4 plant. C4 plant में ये कैलकुलेशंस कैसे होंगे, इसके बारे में बात करते हैं। C4 plant में ये कैलकुलेशन कैसा होगा, देखो ध्यान से। C4 plant में To fix, to fix one CO2, दो एटीपी एक्स्ट्रा चाहिए। देखो इधर, इधर देखो, यहाँ पे CalVIN CYCLE हो रहा है, तो यहाँ पे 18 एटीपी प्लस 18 एटीपी मतलब, अ, 3 एटीपी प्लस दो NADPH2, एक CO2 के लिए, एक कार्बन डाइऑक्साइड के लिए इतना यूज होगा। लेकिन यहाँ पे दो एटीपी एक CO2 के पीछे ज्यादा यूज हो रहा है, तो ये दो तीन यहाँ पे यूज हो रहा है बटर, अ, सॉरी BundleSheathCells में, बटर नहीं, BundleSheathCells में, और दो एक्स्ट्रा यूज हो रहा है MesophyllCells में। आप मुझे बोलो हाँ, इसका मतलब क्या? इसका मतलब ये है, इसका मतलब ये है कि to fix one CO2 five ATP is required plus two NADPH2 use, इतना यूज होता है, इतना यूज होता है। समझा गया तुमको? तो अगर यही पूछा जाए कि ये वन ग्लूकोज के लिए कितना होगा, वन ग्लूकोज के लिए, तो सबसे पहला सवाल आएगा वन ग्लूकोज के लिए कि इसमें सिक्स CO2 रहता है, तो अगर एक ग्लूकोज के लिए इतना, तो छह, एक CO2 के लिए अगर इतना, तो छह CO2 के लिए छह से मल्टीप्लाई कर देने का, मल्टीप्लाई करेंगे तो ये सिक्स फाइव थर्टी एटीपी एंड, uh, twelve NADPH2, twelve NADPH2, पक्का ये फाइनल इक्वेशन आता है। कळलं का तुम्हाला? इसका मतलब ये आपका फाइनल इक्वेशन है, ये फाइनल इक्वेशन है एक ग्लूकोज के लिए, और यहाँ पे ये फाइनल इक्वेशन है एक ग्लूकोज के लिए, यहाँ पे ये फाइनल इक्वेशन है एक CO2 के लिए, वैसे ही ये फाइनल इक्वेशन है यहाँ पे एक CO2 के लिए। ठीक है, ये कैलकुलेशन समझ में आया क्या?
It's difficult but it is very easy. समझ में आया आपको ये कैलकुलेशंस? लेडीज, अगर आपको ये कैलकुलेशन समझ में आ गया है अच्छे से, अगर नहीं समझ में आ गया है तो आप पीछे जाके इसको दोबारा सुनिए और समझने की कोशिश कीजिए। अगर समझ में आ गया है तो जिंदगी की राहों में हमेशा मुस्कुराते रहिए और आगे बढ़िए। अब हम लोग मूव ऑन करते हैं। यहाँ पे C-3 plant है और यहाँ पे C4 plant है और इनके बीच में क्या-क्या डिफरेंस हो सकते हैं, उन डिफरेंसेस के बारे में चर्चा करेंगे। क्या चर्चा में आप शामिल होना चाहते हैं? यस सर। तो चलो लिखते हैं यहाँ पे, this is called C3 plant, this is called C3 plant, this is called C4 plant. और ये यहाँ पे पॉइंट्स हैं जो पॉइंट्स को हम यूज करेंगे, ठीक है। तो इनके बीच में क्या डिफरेंस हो सकता है उसके बारे में हम बात करने जा रहे हैं। जैसे सबसे पहला पॉइंट है, सबसे पहला पॉइंट है CO2 acceptor. C3 plant में हुई CO2 acceptor RUBP, जिसके अंदर 5 कार्बन एटम है। Who is the first CO2 acceptor in C4? It is nothing but the PEP, phosphoenol pyruvate, और इसके पास 3 कार्बन एटम है, है ना। लेकिन CO2 acceptor, अ, अगर NEET पूछेगा कि CO2 acceptor PEP कौन से सेल में है, तो आपको जवाब देना है it is going to be mesophyll cell. लेकिन अगर आपको पूछा गया कि who is the first CO2 acceptor in BundleSheathCell, तो आपको नाम देना है RUBP। Do you have a blood pressure? Yes sir. तो इसके पास 5 कार्बन एटम है and it is going to be acceptor, it is, it is going to be acceptor in case of, in case of, um, BundleSheathCell, क्योंकि BundleSheathCell में दोबारा होता है Photosynthesis, दोबारा CO2 fix होता है BundleSheathCell. I think ये पहला पॉइंट है जो आपको समझ में आ गया। We move on to point number 2, ladies and gentlemen. Next point है, who is the first stable compound? First stable compound.
The first stable compound in the C3 plant is going to be PGA और इसके पास तीन कार्बन एटम है। इसके अंदर है O A O A four carbon रे, यस फोर कार्बन है। पॉइंट नंबर थ्री, ये सारे पॉइंट आपको क्लियर है। Yes sir. Who catalyse the carboxylation reaction? Carboxylation reaction catalyse कौन करता है? Carboxylation reaction in case of, uh, C3 plant rubisco करता है। रूबिस्को, रूबिस्को सभी को फुल फॉर्म अच्छे से पता है, है ना? तो इसमें कौन करता है? पेप केस एंड रूबिस्को, रूबिस्को करता है। पॉइंट नंबर फोर पे मूव ऑन करते हैं। स्टार्च के बारे में बात करते हैं। स्टार्च कहाँ पे बनेगा? स्टार्च जो है वो मीसोफाइल सेल में बनेगा, मीसोफाइल सेल में बनेगा। स्टार्च यहाँ पे कहाँ बनेगा? BundleSheathCell. Then we move on to number five point. पांचवें पॉइंट की तरफ मूव ऑन करते हैं। ये कौन से एनवायरनमेंट में पाया जाएगा? ट्रॉपिकल या टेम्परेट एनवायरनमेंट? कौन से एनवायरनमेंट में पाया जाएगा? ये टेम्परेट रीजन में पाया जाएगा, ये टेम्परेट रीजन में पाया जाएगा, ये ट्रॉपिकल रीजन में पाया जाएगा। किसके अंदर KranzAnatomy पाई जाती है? KranzAnatomy, KranzAnatomy इसके अंदर नहीं पाई जाती है। KranzAnatomy इसके अंदर पाई जाती है। ऐसा साइन कर दिया तो चलेगा। Thank you so much, very good, very good Abhinav, very good. सारे जवाब वो पहले ही देते जा रहा है, तुम लोग ऐसे ही बैठे हो, डायरेक्ट मैसेज आता है उसका। Yes very good. Now ladies and gentleman, optimum temperature कितना होगा? ऑप्टिमम टेम्परेचर, ऑप्टिमम टेम्परेचर होगा 10 डिग्री से लेके 25 डिग्री सेल्सियस, और इसमें होगा 30 से लेके 45 डिग्री सेल्सियस।
कोई डाउट है आपको इसमें? मेरे ख्याल से कोई डाउट नहीं है। ये सारे पॉइंट आपको क्लियर है, सेवन पॉइंट। बोलो क्लियर है कि नहीं क्लियर है? अगर बोलोगे नहीं क्लियर है तो आके पीटूंगा। पिटवाना चाहते हो? नहीं तो बोलो हाँ। फर्स्ट CO2 acceptor IUBP, यहाँ पे पैप है। फर्स्ट स्टेबल कंपाउंड पीजीए है, यहाँ पे OAOA है। कार्बोक्सिलेशन यहाँ पे रुबिस्को करेगा, पैप केस भी करेगा। पैप केस मीसोफिल सेल में करेगा, ये BundleSheathCells में करेगा। ये स्टार्च कहाँ बनेगा? मीसोफिल सेल में, यहाँ पे BundleSheathCells में बनेगा। एनवायरनमेंट यहाँ पे टेम्पलेट है, यहाँ पे ट्रॉपिकल है। KranzAnatomy यहाँ पे एब्सेंट रहेगा, यहाँ पे प्रेजेंट रहेगा। ऑप्टिमम टेम्परेचर यहाँ पे 10 टू 25 डिग्री रहेगा, यहाँ 30 टू 45 डिग्री सेल्सियस रहेगा। वक्त आ गया है, वक्त छा गया है, वक्त आ गया है कि हम लोग इस पॉइंट को थोड़ा यहाँ पे लेके आए और हम आगे डिस्कस करें। Yes sir, so I think, uh, ये कट एंड पेस्ट हो गया, आपको अच्छे से दिखाई दे रहा है। ये पॉइंट नंबर सेवन तक हो गया है। अब हम लोग मूव ऑन करेंगे पॉइंट नंबर एट के बारे में। Ladies and gentleman, point number eight, point number eight के बारे में जब भी हम बात करते हैं तो हमको समझ में आता है कि सनलाइट का सैचुरेशन कितना होगा। सनलाइट सैचुरेशन आई थिंक यहाँ पे सेवन है तो यहाँ पे एट रहेगा। नंबर बराबर है ना, one two three four five six seven. चलो लेडीज एंड जेंटलमैन, एट पॉइंट के बारे में बात करते हैं। एट पॉइंट जो है, जो आपको समझना है वो है सनलाइट सैचुरेशन। आप मुझे गेस करके बताओ कैसा होगा सनलाइट सैचुरेशन। कौन जल्दी सैचुरेट हो जाएगा सनलाइट के प्रेजेंस में? अगर सनलाइट प्रेजेंट है तो कौन सैचुरेट पहले होगा? सैचुरेट होने का मतलब होता है फुलफिल होना। लाइट से सेटिस्फाइड पहले कौन सा प्लांट होगा? ऐसा समझ में आया? लाइट सैचुरेशन का मतलब क्या होता है? लाइट से खुश, जल्दी खुश C-3 होगा या C4 खुश होगा? अगर मैंने चॉकलेट दिया, यस सर, तो आप पंद्रह साल के बच्चे जल्दी खुश हो जाएंगे या पांच साल के बच्चे जल्दी खुश हो जाएंगे? अगर मैं एक ही क्लियर देता हूं तो पांच साल का बच्चा कन्विंस हो जाएगा, मैं उसको जो भी बोलूंगा वो करने के लिए तैयार हो जाएगा। और आपको मैं पांच सौ रुपए का चॉकलेट दूं तो भी आप कन्विंस नहीं होगे, या पांच सौ में शायद हो जाओगे, दस रुपए का कैडबरी दूं तो शायद नहीं हो पाओगे। तो मैं आपको बोलता हूं कि C-3 plant और C4 plant में किसको ज्यादा CO2 मिला, किसको ज्यादा सनलाइट की जरूरत है?
मतलब किसको कम सनलाइट की जरूरत है, किसको ज्यादा सनलाइट की जरूरत है। किसको थोड़ा सा भी सनलाइट मिल गया तो वो खुश हो जाएगा, और कौन ज्यादा सनलाइट को रिसीव कर सकता है और ज्यादा बेटर तरीके से Photosynthesis कर सकता है। चलो मुझे जवाब दीजिए, the nation want to know the answer. जैसा कि आपको मालूम है, C3 plant को अगर ज्यादा लाइट दे दिया तो ये फोटो रेस्पिरेशन करना चालू कर देता है, लेकिन अगर इसको आपने ज्यादा लाइट दिया तो ये फोटो रेस्पिरेशन नहीं करेगा, तो ये कम लाइट में जल्दी से खुश हो जाएगा। तो लाइट का जो सैचुरेशन है इसमें जल्दी आएगा और इसमें कम आएगा। आपको समझ में आया मैंने क्या बताया? यस सर, आपको समझ में आना चाहिए कि मैंने क्या बताया। अगर इसको 10 से 70% लाइट मिल जाए, यस सर, ऑफ लाइट, इतने लाइट में ये गेट सैचुरेटेड, ये सैचुरेटेड हो जाएगा। यस सर, ये फुल सनलाइट में सैचुरेटेड हो जाएगा, फुल सनलाइट सैचुरेशन। यस सर, इसका पेट लेट भरेगा सनलाइट से, इसका पेट जल्दी भरेगा सनलाइट से। What is this pet? Pet is nothing but the कितने जल्दी ये Photosynthesis करेगा, है ना। We move on to point number 9 के बारे में बात करते हैं। 9 का नाम है optimum temperature. Optimum temperature, optimum temperature का मतलब क्या होता है? ऑप्टिमम टेम्परेचर का मतलब ये होता है ये कौन से बेस्ट टेम्परेचर पे काम करेगा और ये कौन से बेस्ट टेम्परेचर पे काम करेगा। ऑप्टिमम टेम्परेचर का मतलब होता है बेस्ट टेम्परेचर जिसपे वो बेस्ट तरीके से काम करेगा, है ना। तो ये काम करता है 10 टू 25 डिग्री सेल्सियस, जबकि इसका टेम्परेचर क्वालिटी ज्यादा है 30 से 45 डिग्री। परसेंटेज किसने ड्रॉ किया रे? किसने ड्रॉ किया percentage? This is going to be 10 to 25 degree Celsius बोलना था, परसेंटेज नहीं, degree Celsius. 10 to 25 degree Celsius and this is 30 to 45 degree Celsius. Concept clear है? Very good. सो ये ऑप्टिमम, ऑप्टिमम का मीनिंग लिखना आपको बनता है। ऑप्टिमम का मीनिंग लिख लो। Optimum is the best temperature at which enzyme work best.
Enzyme work best. ये वो टेम्परेचर है जि-, जिसमें एंजाइम बेस्ट तरीके से काम करते हैं। यस सर, चलो पूरे जाते हैं। Let's move further, let's talk about the point number 10। और पॉइंट नंबर 10 है क्लोरोप्लास्ट। क्लोरोप्लास्ट के बारे में बात करते हैं। क्लोरोप्लास्ट, अ, इसमें मोनोमॉर्फिक होते हैं, किसमें डायमॉर्फिक होते हैं। डायमॉर्फिक उसमें होते हैं जिसमें KranzAnatomy पाई जाती है। सो, ये क्लोरोप्लास्ट यहाँ पे वन टाइप के होते हैं, जबकि यहाँ पे ये टू टाइप के होते हैं। ये है monomorphic. Yes sir, this is going to be monomorphic बच्चों, मोनोमॉर्फिक है ये, जबकि this is going to be dimorphic. ये डायमॉर्फिक रहेगा, ये मोनोमॉर्फिक है और ये डायमॉर्फिक है। तुम्हारा कॉन्सेप्ट कर लो। पॉइंट नंबर 11 के बारे में बात करते हैं। CalvinCycle किसमें होगा? C-3 Plant में होगा या C4Plant में? ओनली, ओनली CALVIN अकर, इसमें CALVIN ही होता है। इसमें CALVIN के साथ डीसीए भी होता है। With CALVIN DCA cycle also occur. Number 12, CalvinCycle का लोकेशन कहाँ होता है? CALVIN का ही पॉइंट है, जबकि कौन से सेल्स में होता है? तो यहाँ पे जो CALVIN होता है it will occur in mesophyll. क्या पढ़ाते हो यार, डिफरेंस समझ में आते हो यार। यहाँ पे जो CALVIN होगा it will occur in bundle, BundleSheathCells, BundleSheathCells में पाया जाता है। 12 के बाद हम लोग 13 के बारे में बात करते हैं, that is point number 13, CO2 compensation point, CO2 compensation point, compensation point.
CO2 का कंपेंसेशन पॉइंट, अ, किसके लिए ज्यादा रहेगा? अगर कंपेंसेशन पॉइंट का मतलब क्या होता है? कंपेंसेशन पॉइंट वो पॉइंट होता है जिसपे rate of respiration and the rate of photosynthesis समान हो जाता है। आपको ये बात समझ में आ जानी चाहिए कि रेस्पिरेशन में हम रिलीज करते हैं CO2, मतलब प्लांट रिलीज करते हैं, और यही CO2 वो Photosynthesis में यूज करते हैं, है ना। देखो ना इधर ध्यान, अरे बच्चों, मैं आपको क्या समझा रहा हूँ, कंपेंसेशन पॉइंट का मतलब क्या होता है? अगर आपने रेस्पिरेशन किया, आपने मतलब प्लांट ने किया, प्लांट रेस्पिरेशन में CO2 निकालेगा, हम लोग भी रेस्पिरेशन में CO2 निकालते हैं, उनको भी ऑक्सीजन चाहिए रेस्पिरेशन करने के लिए। ऐसा समझना मत उनको वो, वो रेस्पिरेशन करते ही नहीं, अंधविश्वास पे नहीं जाना। टेंथ में टीचर ने क्या बोला था उस पर विश्वास नहीं करना, मेरी डिग्री ज्यादा बड़ी है, है ना, ध्यान से समझना। एनिमल की तरह प्लांट भी रेस्पिरेशन करते हैं, वो ऑक्सीजन लेते हैं और CO2 छोड़ते हैं। तो रेस्पिरेशन में प्लांट ने CO2 छोड़ा, छोड़ा, यही जो CO2 है, यही जो CO2 है, यही CO2 use हुआ Photosynthesis में, है ना, यही Photosynthesis में यूज हुआ, पक्का। एक ऐसा वक्त आएगा, एक ऐसा वक्त आएगा जब CO2 का रिलीज, रिलीज रेस्पिरेशन में और Photosynthesis का CO2 का यूज करना, ये दोनों सेम हो जाएगा। मतलब प्लांट रेस्पिरेशन में जो भी CO2 release होगा वो CO2 environment में नहीं रिलीज होगा, वो पूरा का पूरा CO2 Photosynthesis में यूज होगा। और Photosynthesis में और भी ज्यादा CO2 की जरूरत एनवायरमेंट से नहीं है, एनवायरमेंट से ना लेना है ना एनवायरमेंट से देना है। जो भी रेस्पिरेशन करना है CO2 देखो आएगा, जो भी CO2 आएगा वो प्लांट के लिए सफिशिएंट हो जाएगा। ऐसा पॉइंट लाइफ में प्लांट के जब भी देखो आएगा उसको हम कंपेंसेशन पॉइंट देखो कह जाएगा। बात समझ में आई? Compensation is the point at which the rate of respiration and the rate of photosynthesis, है ना, CO2 release in the respiration is 100% utilized in the process of photosynthesis. Rate of respiration and rate of photosynthesis equal हो जाएगा, equal, है ना। चलो तो हम लोग, अ, इसको लिखने की कोशिश करते हैं। आपको क्या लगता है CO2 compensation point ये किसके लिए जल्दी आ जाएगा?
CO2 compensation point इसके लिए स्लो होगा और इसके लिए रैपिड होगा। पूछो इसके लिए रैपिड क्यों होगा, पूछो इसके लिए जल्दी आ जाएगा। क्यों मालूम है? क्योंकि इसके पास दो दो CO2 है। देखो यहाँ पे भी C4Cycle में CO2 प्रोड्यूस होता है और यहाँ पे भी CO2 आ रहा है, है ना। तो इसको CO2 का कंपेंसेशन जल्दी आएगा, इसलिए मैंने रैपिड लिखा हुआ है। इसको स्लो आएगा। मुझे समझ में आ गया, आपको तो नशा सा छा गया। 13 के बाद जो पॉइंट आता है दुनिया उसको 14 कहती है। क्या इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन दिया मैंने। रेट ऑफ फोटो रेस्पिरेशन किसका होगा? Rate of photo respiration, rate of photo respiration, rate of photo photo respiration किसमें ज्यादा होगा? C-3 में इट विल बी मोर, है ना, क्योंकि वही फोटो रेस्पिरेशन वही करता है। C4Plant और फोटो रेस्पिरेशन नहीं करता है, आपको ये समझ में आना चाहिए। इट इज नेग नेग ली ली जी जी बल, इट इज नेग्लिजिबल, नेग्लिजिबल, ये नेग्लिजिबल अमाउंट में है। यस सर। 14 के बाद हम लोग मूव ऑन करते हैं 15 पॉइंट के बारे में, है ना। इसके लिए हमको इसको कॉपी करना होगा और बिल्कुल यहीं कहीं पेस्ट करना पड़ेगा, है ना, यहीं कहीं हमको पेस्ट करना पड़ेगा। तो पेस्ट कर दिए हुए हैं, पॉइंट नंबर 14 हो गया है। कितना पढ़ाते हो सर? अरे जितना डिफरेंस आएगा ना उतना कॉन्सेप्ट समझता है। पूछो बच्चों को, ऐसा ही होता है जिंदगी में। 15 है ना, 15, 15, 15 पॉइंट के बारे में बात करते हैं। Adapted for all type of climate, adapted, adapted, adapted for all type of climate, adapted for all type of climate, only tropical, ये ओनली ट्रॉपिकल में पाया जाएगा। यस सर, तो क्लाइमेट के बारे में लिख देते हैं, क्लाइमेट का पॉइंट है। Point number 16, can not tolerate salt condition, ये plant can not tolerate, can not tolerate saline condition, saline condition. ये सलाइन कंडीशन को टॉलरेट नहीं कर सकता। They can tolerate, they can tolerate saline conditions. ये सलाइन कंडीशन को टॉलरेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं पॉइंट लिखूंगा saline condition. Point number 16 के बाद आता है पॉइंट नंबर 17। कितना CO2, एक CO2 के पीछे कितना एटीपी जाता है एंड कितना NADPH2 जाता है पर CO2, पर CO2, CO2। C3 plant में 3 एटीपी एंड 2 NADPH2 पर CO2। इसमें 5 ATP and 2 NADPH2 पर CO2। Yes sir, yes sir, है ना। ये कभी परफॉर्म करेगा C3 plant photosynthesis? जब स्टोमेटा ओपन है, स्टोमेटा बंद है तो परफॉर्म करेगा, है ना। स्टोमेटा बंद रहेगा तो भी परफॉर्म कर सकता है। यस सर। सो मैं पॉइंट नंबर 18 लिखता हूं। Can perform, can perform photo, can perform photosynthesis in, can perform photosynthesis when, when stomata open, when stomata open, जब स्टोमेटा ओपन है। Can perform, can perform photosynthesis, photosynthesis when stomata is closed, even when stomata is closed, even हाँ मतलब ओपन में कर सकता है, even when stomata close, पक्का है ना। C3, अ, तो ये, अ, स्टोमेटा के बारे में पॉइंट था, स्टोमेटा T A, stomata. Point number nine, nineteen है सर। स्ट्रेस में कौन काम करेगा? स्ट्रेस में अगर स्ट्रेस हुआ तो ये मर जाएगा। Photo respiration, yes sir, can not function, can not function in stress, can work, can function in stress, can function in stress, ये स्ट्रेस में काम कर सकता है। मेरे ख्याल से, अ, आप कंपेंसेशन पॉइंट का डेफिनेशन लिख दीजिए। कहाँ पे लिखे हम? यहाँ पे लिखते हैं। It is a point at which rate of photosynthesis is equal to rate of respiration. Compensation point. It is the point at which rate of respiration is equal to rate of photosynthesis. मेरे ख्याल से मैंने आपको ये पॉइंट बता दिए, मैं एक बार रिपीट कर देता हूँ। अ, CO2, अ, एक्सेप्टर IUBP पेप है, फर्स्ट स्टेबल कंपाउंड PGA और OA है, कार्बोक्सिलेशन रुबिस्को और पेप रुबिस्को दोनों कैटलाइज करेगा, स्टार्च मीसोफिल में बनेगा, बंडल शीट में बनेगा, एनवायरमेंट टेम्पलेट है, ये ट्रॉपिकल है, KranzAnatomy यहाँ पे एब्सेंट है, यहाँ पे प्रेजेंट है, ऑप्टिमम टेम्परेचर 10 से 25, यहाँ से 30 से 45, सनलाइट में 10 टू 70 परसेंटेज ऑफ सनलाइट में सैचुरेशन आएगा, यहाँ फुल सनलाइट इतने आएगा, ऑप्टिमम टेम्परेचर इतना है, यहाँ पे इतना है, क्लोरोप्लास्ट मोनोमॉर्फिक है, डायमॉर्फिक है, Calvin only Calvin occur with Calvin DC occur, Calvin cell में होगा, मेसोफिल सेल में, ये बंडल शीट सेल में। CO2 कंपेंसेशन पॉइंट स्लो है, रैपिड है, रेट ऑफ फोटो रेस्पिरेशन C3 में मोर है, इसमें नेग्लिजिबल है। Climate adaptive for wide climate only tropical, saline condition में ये रह सकता है, ये नहीं रह सकता है। एटीपी 3 एटीपी और 5 एटीपी यूज होता है, बाकी ये 2 एटीपी, दो, दो एनएडीएच तो ये कॉमन है। स्टोमेटा क्लोज रहेगा तो ये काम नहीं करेगा, ओपन रहेगा तो भी काम करेगा और क्लोज रहेगा तो भी काम करेगा। ये स्ट्रेस में काम करेगा, ये स्ट्रेस में काम नहीं करेगा। I think this point is done. Ladies and gentlemen, thank you so much for being present on this particular, uh, channel. This is Vijay Mishra shining off. Jai Hind.